SSC GD constable भर्ती 2018। नमस्कार दोस्तों, SSC GD कांस्टेबल भर्ती 2018 को लेकर एक अच्छी खबर आपके लिए आ ही चुकी है। लगातार अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे कि सर वैकेंसी क्या बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। दोस्तों ऐसे में आपके लिए एक राहत भरी और अच्छी खबर आप इसे मान सकते हो, क्योंकि गृह मंत्रालय की तरफ से आईटीबीपी में, यहाँ पर आईटीबीपी की बात कर रहे हैं दोस्तों, आईटीबीपी में 10 अलग से, यहाँ पर अलग से 8 नई बटालियन तैयार की जा रही है। 8 नई बटालियनों की इजाज़त है वो गृह मंत्रालय की तरफ से आखिर मिल चुकी है। गृह मंत्रालय की तरफ से 8 नई बटालियनों के लिए हरी झंडी है वो यहाँ पर मिल चुकी है। क्या ये 8000 जो, जो 8000 वैकेंसी आपकी होने वाली है आईटीबीपी में, 8000 जवानों की जो भर्ती होने वाली है वो SSC GD कांस्टेबल भर्ती 2018 में आपके इंक्रीज हो सकते हैं 8000 पद, वो भी अकेले आईटीबीपी में। हो सकता है दोस्तों बाकी की पोस्टों में भी कुछ पद बढ़ाए जा सके, लेकिन आईटीबीपी में 8000 के लगभग आपकी वैकेंसी बढ़ सकती है, ऐसा दोस्तों गृह मंत्रालय की तरफ से कहा गया। मतलब गृह मंत्रालय ने इजाजत दे दी है आईटीबीपी को। आईटीबीपी की तरफ से यहां पर गृह मंत्रालय की तरफ से इजाजत मांगी गई थी कि हमें यहां पर 8 नई बटालियन बनानी है और इतने जवानों की हमें जरूरत पड़ेगी। तो प्रत्येक बटालियन में 1000 जवानों की जरूरत पड़ती है, तो 8 बटालियन में आपके 8000 जवानों की जरूरत पड़ेगी और इतने जवान दोस्तों आपके नए भर्ती होंगे। और नए भर्ती मतलब दोस्तों इसी SSC GD कांस्टेबल भर्ती 2018 में ऐड कर दिए जाएंगे, क्योंकि दोस्तों ऐसा पहले भी हो चुका है। अगर आप सबको पता हो तो 2011 की भर्ती आप देख लीजिएगा, सबसे पहले जब वैकेंसी आई थी उस समय यहाँ पर गुण पचास हजार पदों पर आपकी वैकेंसी थी, लेकिन जब आपकी भर्ती का अंतिम चरण था उस समय वैकेंसी को बढ़ा के सीधा 1 लाख कर दिया गया था। बिल्कुल दोस्तों उस भर्ती में सभी मेडिकली फिट कैंडिडेटों को भर्ती किया गया, सभी जो मेडिकल फिट थे उन सभी को भर्ती किया गया, वेटिंग लिस्ट वाले भी सभी कैंडिडेट है उनको ज्वाइनिंग दी गई थी। तो बहुत ही अगर आप भी आपके भी ऐसा कुछ होता है, अगर 8000 वैकेंसी बढ़ती है तो इससे काफ़ी ज़्यादा हद तक आपको फ़ायदा मिलने वाला है। दोस्तों इसको लेकर सारी जानकारी हम आपको बता देते हैं। उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो SSC GD कांस्टेबल भर्ती 2018 से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो तो चैनल को अभी आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो यहाँ पर डिटेल से बात करें तो दोस्तों अब आपका आपकी भर्ती प्रक्रिया है वो अंतिम चरण में पहुँच चुकी है, मतलब अब आपको ज़्यादा इंतजार नहीं करना होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सीआरपीएफ की तरफ से सीआरपीएफ की तरफ से मेडिकल फिट वाले कैंडिडेटों के डॉक्यूमेंटेशन है वो एसएससी को भेज दिए गए, क्योंकि एसएससी को ही भर्ती प्रक्रिया का जिम्मा दिया गया था, लेकिन फिजिकल और मेडिकल का जो कार्य है वो सीआरपीएफ को दिया गया था। सीआरपीएफ ही उसमें नोडल, यहाँ पर नोडल ऑफिसर की टीम थी।
उसके साथ यहाँ पर बात करें तो दोस्तों अब एसएससी ही आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट और वैकेंसीज का जो आवंटन करेगी वो भी एसएससी ही करने वाले। लगातार अभ्यर्थियों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर पोस्ट कैसे मिलेगी, पोस्ट कैसे मिलेगी और कब मिलेगी। दोस्तों जिस दिन आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी, जिस दिन आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी उसी दिन आपको बता दिया जाएगा कि आपको बीएसएफ मिली है या फिर सीआरपीएफ या फिर सीआईएसएफ मिली है। ये सब आपके नंबरों पर और आपकी प्रेफरेंस पे डिपेंड करेगा कि आपके कितने नंबर है और आपको कौन सी पोस्ट, आपने कौन सी पोस्ट है वो प्रिपरेशन में चॉइस की है, उसी के आधार पर ये सब आपको मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों अगर 8000 भी अगर आपकी वैकेंसी इंक्रीज होती है तो इससे काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थियों को सीधा सीधा फायदा मिलने वाला है। बिल्कुल ही दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, हो सकता है दोस्तों आपकी वैकेंसी ज़्यादा भी इंक्रीज हो जाए, लेकिन 8000 वैकेंसी है उनको यहाँ पर गृह मंत्रालय की तरफ से हरी झंडी दिखा दी गई है, मतलब इजाज़त दे दी गई है आईटीबीपी को 8000 नई बटालियन बनाने की, सॉरी 8000 नए जवान भर्ती करने के लिए। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों बात करें काफ़ी लंबे समय से आईटीबीपी में जवानों की कमी चल रही थी। ऐसे में लगातार आईटीबीपी की तरफ से गृह मंत्रालय को यहां पर लेटर भेजे जा रहे थे कि हमें आठ नई बटालियन तैयार करनी है, आप क्या इजाज़त देंगे। तो अब उनको गृह मंत्रालय की तरफ से इजाज़त मिल ही चुकी है। तो एक एक हज़ार की आठ बटालियन की बात करें तो आठ हज़ार नए जवान भर्ती होंगे। इसके साथ ही दोस्तों फाइनल मेरिट लिस्ट की बात कर लेते हैं, आखिर ज्वाइनिंग कब तक होगी। फाइनल मेरिट लिस्ट दोस्तों आपकी दिसंबर लास्ट तक आने के पूरे पूरे चांसेज है। दिसंबर दिसंबर लास्ट तक आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट आने के पूरे पूरे चांसेज है। अगर दिसंबर लास्ट तक आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट आती है तो आपकी ज्वाइनिंग भी बहुत ही जल्द शुरू होगी और वो हो जाएगी आपकी ज्वाइनिंग जनवरी लास्ट और फरवरी में। जी हाँ दोस्तों, जनवरी लास्ट और फरवरी में आपकी ज्वाइनिंग है वो शुरू हो जाएगी, क्योंकि लगभग पैरामिलिट्री फोर्सेज के ट्रेनिंग सेंटर खाली पड़े। बिल्कुल दोस्तों पहले ही एसएसबी और सीआईएसएफ की तरफ से तो पूरे नोटिस ही निकाल दिए गए थे कि इतने जवानों को हम हमारे ट्रेनिंग सेंटर में ट्रेनिंग कराएंगे, इस ट्रेनिंग सेंटर में इतने जवान ट्रेनिंग करेंगे, मतलब वो सारी सूची भी उन्होंने तो तैयार कर ली थी। लेकिन दोस्तों इंतजार हो रहा है कि इतना लंबा समय हो चुका है और इतना लंबा समय होने के बाद में भी अगर वैकेंसी नहीं बढ़ती है तो काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थियों को इसका यहाँ पर बुरा असर देखने को मिलने वाला है। क्योंकि दोस्तों आपकी नई भर्ती आएगी वो आएगी 25 मार्च से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे और कम से कम इस भर्ती में भी दोस्तों आप मान के चलिएगा ढाई से लेकर तीन साल तो इतने तो लग ही जाएंगे, क्योंकि SSC GD की भर्ती में दो साल से लेकर तीन साल का समय तो आखिर लगता ही है, क्योंकि बहुत बड़ी भर्ती होती है, काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थियों का फिजिकल करवाना होता है, उनका रिटर्न होता है, साथ ही मेडिकल में भी काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है, फिर उनका री मेडिकल करवाया जाता है। तो इन सब प्रक्रियाओं की बात करें तो काफ़ी लंबा समय हो जाता है। ऐसे में बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे जो एवरेज हो जाएंगे जिनकी ये लास्ट भर्ती है। अगर वैकेंसी बढ़ती है तो उनको सबसे ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। वैसे दोस्तों आपकी वैकेंसी है बहुत ही ज़्यादा खाली पड़ी है। अगर बात करें तो 2018 की जो वैकेंसी है साठ हज़ार, उसको छोड़ने के बाद में भी पैरामिलिट्री फोर्सेज में एक लाख ग्यारह लाख ग्यारह लाख के लगभग आपकी वैकेंसीज खाली पड़ी है, ऐसा गृह मंत्रालय के सचिव ने खुद जानकारी दी है, अगर इनमें से पच्चीस हज़ार वैकेंसी भी अगर बढ़ा दी जाती है तो सभी कैंडिडेट जो मेडिकली फिट है और जो लगातार तीन साल से स्ट्रगल कर रहे हैं उन सभी को भर्ती होने का एक सुनहरा मौका यहाँ पे मिल जाएगा। साथ ही जिनके अच्छे नंबर है उनको भी इसका फ़ायदा सीधा सीधा मिलेगा, क्योंकि अगर आपकी वैकेंसी पच्चीस हज़ार बढ़ती है, मतलब सभी मेडिकल फिट को भर्ती किया जाता है, तो आपको पोस्ट प्रिपरेशन का भी, पोस्ट प्रिपरेशन चेंज का भी आपको एक मौका और मिल जाएगा। जिनको बीएसएफ मिलने वाली थी और जिनकी चॉइस यहाँ पे सीआईएसएफ थी, लेकिन उनके नंबर कम होने के कारण उन्हें बीएसएफ मिल रही थी, अगर वैकेंसी बढ़ती है तो उनको सीआईएसएफ भी मिल जाएगी और एनआईए और एसएसएफ में भी मिलने का चांसेज बढ़ जाएगा। क्योंकि आपकी वैकेंसी पच्चीस हज़ार बढ़ेगी तो सभी फोर्सों में आपकी वैकेंसी बढ़ने वाली है। इससे सीधा सीधा फायदा सभी अभ्यर्थियों को मिलने वाला, ऐसा नहीं कि जिनके कम नंबर है उन्हीं को फायदा मिलेगा, जिनके अच्छे नंबर है उनको भी यहाँ पर आपको फायदा है वो सीधा सीधा देखने को मिल जाएगा। अब बात आती है दोस्तों, अब आपको ज़्यादा लंबा समय का इंतजार नहीं करना होगा। दिसंबर लास्ट, बिल्कुल दोस्तों दिसंबर लास्ट तक आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट है वो एसएससी की तरफ से जारी कर दी जाएगी, क्योंकि अब एसएससी पर भी काफ़ी ज़्यादा दबाव आ रहा है, क्योंकि दो हज़ार अठारह की भर्ती है और अभी दो हज़ार बीस भी पूरा होने को जा रहा है। ऐसे में तीन साल हो चुके, अभी तक भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई है। तो इन सब को देखा जाए तो अब आपकी भर्ती प्रक्रिया का लगभग पूरा काम हो ही चुका है फाइनल मेरिट लिस्ट को छोड़कर। तो आपकी दिसंबर लास्ट तक फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी और यह हो सके तो जनवरी लास्ट और फरवरी फर्स्ट तक आपकी ज्वाइनिंग भी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।